ग्राम पंचायत धूमामाल के ग्राम पीपरियावासी ग्रामीणों ने ओलावृष्टि से हुई फसल क्षति का मुआवजा न मिलने पर ग्राम पंचायत पौंडी रोड पर चक्का जाम किया। आक्रोशित ग्रामीणों ने घनसोर से लुआ ब्योहारी मार्ग में टैंक लगाकर रोड चक्का जाम किया और अधिकार के तहत नारे लगाए। ग्रामीणों ने बताया कि अचानक ओलावृष्टि से हमारी खड़ी फसल का नुकसान हुआ था, परंतु सर्वे रिपोर्ट में कुछ गिने चुने लोगों को ही मुआवजा मिल पाया, बाकी की सूची तहसील कार्यालय घनसोर में जमा नहीं की गई। इसी कारण से वन पट्टाधारी किसानों को मुआवजा प्राप्त नहीं हुआ। इस धरना प्रदर्शन के दौरान नायब तहसीलदार अरुण दुबे घनसोर तत्काल चक्का जाम प्रदर्शन स्थल पर पहुंचकर स्थिति को परखते हुए वन पट्टाधारी ग्रामीणों की एक एक बात का जायजा लिया और बीट प्रभारी कुरवेती से ओलावृष्टि से हुई क्षति के सर्वे के बारे में विधिवत जानकारी लेते हुए ग्रामीणों को समझाया और पटवारी मनोहर परते और नाकेदार कुवैती को तत्काल पुनः सर्वे का आदेश दिया। एक एक कर चक्का जाम में बैठे आक्रोशित ग्रामीणों की बातों को शांतिप्रद सुना गया व आश्वासन दिया गया कि मामला संज्ञान में लेते हुए उचित जांच और कार्रवाई की जाएगी। दोषी पाए जाने पर कार्रवाई का आश्वासन दिया। धरना स्थल पर वन विभाग रेंजर मनमोहन जाटव घनसोर भी उपस्थित रहे। चक्का जाम स्थल पर थाना केंद्रीय police S I S S Bhardwaj अपनी टीम के साथ धरना स्थल पर पहुंचकर शांति कायम की। नायब तहसीलदार अरुण दुबे और मनमोहन जाटव रेंजर थाना प्रभारी एस एस भारद्वाज की उपस्थिति में चक्का जाम धरना प्रदर्शन को शांतिपूर्वक समझाइश देकर आश्वासन कर कार्यवाही किए जाने की समझाइश देकर चक्का जाम धरना प्रदर्शन को खत्म किया। घनसोर से ईश्वर दीक्षित की रिपोर्ट।
संख्या में चाह रहा हूँ,
बिल्कुल बिल्कुल मिल जाएगी श्रीमान जी। वो सूची में नाकेदार साहब लिखा है एक एक के जाके कि भैया तुम्हारी गेहूं लगी थी तो गेहूं लिखा है सर उसमें, और अगर किसी खेत में चना के नुकसान हुआ तो चना लिखा लिख लिया है सर।
चना लिख लिया ये नहीं नहीं
कितने आदमी के मिलना चाहिए?
अपने अपन कितना दिलवाने का अपन जो मांग रहा वो अपन को भूखे है तिरपन हो उनका नाम गणना बता बता तिरपन है कि चौवन लोग कितने लोग
जी बिल्कुल
जो जो आप लोग देखा,
जो वास्तविक सबूत है ना,
वास्तविक नुकसान जो हुआ उसकी सूची बताइए।
हाँ वो है आप लोग के पास सूची, हाँ
तिरपन है कि चौवन है, मतलब वो अपन को गिनती बता
जी सूची है सर, सूची दे दीजिए,
वो संख्या हमको चाहिए जिसका हम आपका नुकसानी की जांच करा सके।
संख्या बता जी।
सूची दे दीजिए वो
की नजर में उनको मुआवजा मिलना चाहिए, ये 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 है, ठीक है।
बिल्कुल मुआवजा राशि मिलनी चाहिए श्रीमान
वो तिरपन की संख्या है। मैंने कुल प्रभावित कृषक ना, प्रभावित कृषक जो है वो तिरपन है, जिनको
जी।
भैया मेरे को सूची सेंड कर देना वो।
जी श्रीमान जी, अब ला रहे हैं सर।
चलिए चलिए हो जाएगा। अच्छा, अब ये बताओ कि आज की कंडीशन, को एक सामान्य बात कर रहा हूँ, आज की कंडीशन में न वो ओला है और न वो फसल है, सही है ना? आज की कंडीशन में न मौके पर ओला है और न मौके पर फसल है। नुकसान का भी पता नहीं चलेगा कि कितना नुकसान हुआ कितना नहीं हुआ। ये
आप लोग कहाँ से हैं?
श्रीमान हम लोग ग्राम पिपरिया, ग्राम पंचायत धूमामाल, थाना किंदरई, तहसील घनसोर, जिला सिवनी के हैं। सभी वनाधिकार पट्टे धारक हैं जो दो हज़ार दस से इनको वन भूमि पट्टे में प्रदाय की गई है, जो भूमिहीन कृषक थे। चूँकि इनको अभी विगत बीस, इक्कीस और बाईस मार्च को हुई ओलावृष्टि, जो इनकी वन भूमि की खेती में इन्होंने चना और गेहूं की फसल लगाई हुई थी, जो पूरी तरह पक के तैयार हो चुकी थी, उसी बीच में ओलावृष्टि होने से इनकी फसल पूरी तरह नष्ट हो चुकी, कुछ कुछ बची नहीं के बराबर, जो आज भी मिट्टी में सबूत के रूप में बिखरी हुई पड़ी है या उग चुकी है। तो आप मौके पे जाके भी देख सकते हैं कि वास्तव में इनका क्षति हुआ है। इस इसकी जांच एवं मुआवजा राशि दिलाने के लिए संबंधित अधिकारी, नाकेदार एवं पटवारी को दी गई, लेकिन न नाकेदार सर्वे किया, परंतु इन कृषकों की पट्टे की फोटोकॉपी, खाते नंबर भी ले ली गई, परंतु आज तक इनको न तो क्षति का मुआवजा दिलाया गया, न ही मुआवजे की कोई बात की गई। इस मांग को लेकर सामूहिक रूप से ग्राम पिपरिया के समस्त कृषकों ने कॉल सेंटर एक सौ इक्यासी में सी एम हेल्पलाइन में अपनी शिकायत दर्ज कराई। वहां से उत्तर मिला कि आप शांत रहिए, एक सप्ताह के अंतर अंदर आपका निराकरण संबंधित विभाग के अधिकारी के माध्यम से जांच करा के तुम, तुमको उचित न्याय दिलाया जाएगा। लेकिन जब हम एक हफ्ता से आठ दिन नौ दिन भी हो गए, हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई। इसलिए हमको पुनः एस डी एम साहब महोदय के पास जाकर समस्त कृषकों ने अपना ज्ञापन सौंपा कि भैया इसका क्यों निराकरण नहीं किया जा रहा है, इनको क्यों मुआवजा की राशि दिलाने की बात नहीं की जा रही है, इनका क्यों वास्तविक नुकसान का जांच नहीं किया जा रहा है, क्या इन्होंने इन कृषकों ने क्या अनहित किया है, क्या अन्याय किए हैं। इसकी मांग को लेकर के ज्ञापन दिए एस डी एम साहब को कि भाई अब चक्का जाम करने के लिए आक्रोशित कृषक हैं, उतरने के लिए तैयार हैं, इसकी जवाबदारी शासन और प्रशासन की रहेगी।
और ये चक्का जाम कब तक सीमित है आपका?
अब समस्त कृषकों का कहना है कि अधिकारी अगर अभी आ जाता है और हमको पूरा आश्वासन देता है कि हमारा जांच किया जाए और इनको वास्तविक न्याय मिला जाए, इनको मुआवजा दिलाई जाए, तो हम अभी हड़ताल हटाने के लिए तैयार हैं गुरुजी। और अगर हमारी मांग पूरी नहीं होती तो, तो अभी भी जारी रहेगी लड़ाई आगे।